अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं और इस चैनल में हम उन चीज़ों के लिए, उन टर्म्स के लिए कैसे ट्रिक रखते होते हैं, एक ऐसे ट्रिक क्रिएट करते हैं जिससे बच्चों को वो टर्म्स कभी भी ना भूले। और आ, ऐसी चीज़ें होती हैं जिसमें बच्चे हमेशा गलतियाँ करते हैं और जो कि कंफ्यूजिंग होती है उनके लिए, तो उनके लिए जो है ना हम ट्रिक्स रखते हैं। तो उर्दू ग्रामर में जो है दो टर्म्स यूज़ होती है, एक होता है साबका, ठीक है, साबका और लाहका। अब बच्चों को नहीं पता कि साबका क्या होता है, लाहका क्या होता है। उनको पता होता है कि एक लफ्ज़ है या तो वो दूसरे लफ्ज़ के आगे लगेगा या पीछे लगेगा, लेकिन ये नहीं पता कि आया वो साबका है कि लाहका है, ठीक है ना। जैसे कि अगर ऑप्शन में आ जाए, एम सी क्यूज़ में अक्सर आता होता है, जैसे कि हैरत अंगेज़ है, ठीक है ना। अब आ, उनको नहीं पता हैरत अंगेज़ है ये साबका है कि ये लाहका है, साबका की जगह या लाहका लिखती है या लाहका की जगह साबका लिखते हैं। तो अभी हम एक ऐसे ट्रिक आपको बताएंगे कि आपको कभी भी नहीं भूलेगा कि साबका क्या होता है, लाहका क्या होता है, ठीक है। तो जी चलते हैं हम अपने ट्रिक की तरफ। ओके, सो सबसे पहले साबका और यहाँ पे लिख लेंगे जी लाहका। अच्छा जी, तो साबका और लाहका में आपने सिर्फ एक बात पर गौर करना है और वो ये है कि सीन साबका जो है उसका पहला लफ्ज़ जो है वो है सीन, और लाहके का बाद में जो लफ्ज़ है वो पहला लफ्ज़ जो है वो है लाम, ठीक है। ये सीन से शुरू होता है, ये लाम से शुरू होता है। अब अगर आपको हरूफ़ी तहजी तो आपने पढ़ी होगी, ठीक है ना, हरूफ़ी तहजी जैसे कि अलिफ़ से ये तक हरूफ़ी तहजी होती है। तो इसमें आपने इस बात का ध्यान रखना है कि जब आप अलिफ़ से ये तक हरूफ़ी तहजी पढ़ते हैं तो उसमें पहले आता है सीन, फिर बाद में आता है लाम, सही है ना। पहले सीन आता है, सीन के बाद शीन और फिर चलते चलते लाम आ जाता है। तो जो लफ्ज़ पहले आता है, आपने याद क्या रखना है, जो लफ्ज़ पहले आता है वो एक ऐसा, वो साबका है, यानी सीन पहले आता है, ठीक है ना, लाम बाद में आता है। अब सीन पहले आता है तो सीन एक ऐसा लफ्ज़ है जो एक ऐसा लफ्ज़ है या ऐसा अल्फाज का मजमुआ है जो किसी भी लफ्ज़ के सामने लगा दिया जाए, ठीक है ना। ये एक ऐसी लफ्ज़ है जो किसी भी लफ्ज़ के सामने लगा दिया लगा दिया जाए तो उसका मतलब बदल जाता है, ठीक है। जैसे कि अगर मैं कहूँ कि बदनुमा, बदनुमा, अब ये बद और नीनुमा, और आपके पास ऑप्शन है कि साबका है कि लाहका है, बद को उन्होंने अंडरलाइन किया हुआ है, ठीक है ना। तो अब आपने याद रखना है कि हमने तो पढ़ा था कि साबका वो साबका का सीन पहले आता है, ठीक है ना। जब सीन पहले आता है तो ये वो लफ्ज़ है जो किसी लफ्ज़ के पहले आता हो तो उसका मायने बदल जाता है। तो इसी तरह से जब आपको याद होगा कि सीन पहले आता है और ये लफ्ज़ भी पहले आता है तो आप डायरेक्टली साबका पर टिक लगा देंगे ऑप्शंस में, ठीक है। सो इसी तरह जब अगर आपके पास आ जाए कोई दूसरा लफ्ज़ जैसे कि है ज़रूरत मंद, ठीक है। और आपके पास ऑप्शन में हो कि ये आया साबका है कि ये लाहका है, और ये लफ्ज़ जो है अंडरलाइन हो। अब आपको पता है कि लाहका शुरू होता है लाम से, ठीक है, लाहका लाम से शुरू होता है और लाम सीन के बाद आता है। तो ये एक ऐसा लफ्ज़ है जो किसी दूसरे लफ्ज़ के बाद में आए और उसका मतलब तब्दील कर दे, तो आप डायरेक्ट लाहका पर टिक कर देंगे। सो इसी तरह से आप आसानी से समझ सकते हैं कि लाहका क्या लाहका क्या होता है, साबका क्या होता है। एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ कि लाहका और साबका में जो डिफरेंस है, जो हमने ट्रिक रखी है, वो लाम और सीन की है। सीन पहले आता है, लाम बाद में आता है। अब सीन को सीन पहले आता है तो सीन वो लफ्ज़ है, साबका वो लफ्ज़ है जो किसी भी लफ्ज़ के पहले लगा दे तो क्या हो जाता है, उसका मतलब तब्दील हो जाता है। और लाहका लाम बाद में आता है तो लाहका वो लफ्ज़ है जो किसी के लफ्ज़ के बाद में लगा जाए, लगा दे तो उसका मतलब तब्दील हो जाता है। सो इसी तरह से आपको याद रहेगा कि साबका और लाहका में क्या डिफरेंस है। थैंक यू. और मस्ट आपने लाइक भी करना है, सब्सक्राइब करना है, और फर्दर जो है आ, क्या आप आ, मतलब क्या कौन सी एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसके लिए आपको ट्रिक की ज़रूरत है, तो हम कोशिश करेंगे कि वो ट्रिक भी आपके साथ शेयर की जाए। Thank you.